Hello Friends! तो आज हम देखने वाले पहुँच जदा important topic वर्ग square के बारे में ठीक है? तो वर्ग जो है पहुच जदा ही most important topic है वर्ग का ज्येत फल वर्ग का परिमाब और वर्ग से जो important question होते वो भी एक्झाम में पूच अदे rap ठीक है तो हम देखते वर्ग होता क्या है तो देखो वर्ग जो होता है वर्ग होता है एक चतुर भुज़ देखो यह चार भुज़ वाला क्या है चतुर भुज़ है ठीक है क्या है इसमें देखो चार भुज़ है चतुर भुज़ मानलो यह चार भुज़ है का नाम रख दो ए हो गई ये बी हो गई ठीक है ये हो गई आपकी सी और ये हो गई आपकी डी ठीक है तो वर्ग जो होता है वर्ग एक क्या होता है चेतुर भुज होता है तो आपने क्या लिखा वर्ग एक चेतुर भुज होता है जिसकी जिसमें कहोती चार भुज होती और वर्ग में कहोता ह आमने सामने मतलब चारो भुजाए जो होती वो बराबर होती है मतलब ये वर्ग क्या होता है एक चतुर भुजाए जिसमें मतलब चारो भुजाए क्या होती बराबर होती और प्रते कोड़ जो होता है वो नब्यंस का होता है आप देख सकते हो नब्यंस का कोड़ ऐसा होता है ये ये बीच वाला जो कोड़ होता है ये नब्यंस का होता है तो देख सकते हो ये वर्ग का प्रते कोड़ नब्यंस है तो आपने क्या देखा कि वर्ग एक ऐसा चतुर भ होता है जिसकी सभी भुजाएं देख सकते हो बराबर है सभी भुजाएं बराबर है और प्रते कोड क्या होता है नब्यंस तो वर्ग क्या होता है वर्ग एक चतुर भुजाएं बराबर होती है तथा उसका क्या होता है उसका जो प्रते कोड होता है वो होता है नब्यंस तो आ बाहर का पूरा भाग होता है इसे हम कहते हैं परिमाप निकालना है तो हम क्या करेंगे इनकी चारों पुजाओं को ऐसे अगर जोड़ दें अगर कर दें तो क्या निकल आएगा वर्क कहाँ परिमाप निकल गए आएगा और वर्ग के छेतरफल की बात करें तो छेतरफल कैसे निकलेगा देखो छेतरफल ये है तो देखो आपको पता इतना इतना तो पूरा बराबर ही है ठीक है चारो भुजा है बराबर तो वर्ग का छेतरफल जो आएगा वो होगा भुजा का स्क्वेर, मतलब भुजा गुड़े भुजा, ठीक है, तो वर का जो छेतरफल होता है, वो होता है, भुजा स्क्वेर होता है ठीक है वर के छेतरफल का जो फॉर्मूला होता है वो होता है क्या भुजा स्क्वेर, अब वर के परिम्या आपकी बात करें तो देख सकते हो आप चारों भुजाओं को बलाई जो पूरा यह है इसे जोड़ना होता है तो आपको पता चारों भुजा है तो बराबर होती है ठीक है अगर आप भुजा प्लस भुजा चार भुजा जोड़ोगे भुजा प्लस भुजा प्लस भुजा चा बार भुजा जोड़ोगे ठीक है तो आपको पता है चारो भुजा है तो वर्ग में बराबर होती तो आप डारेट क्या लिख सकते हो चार गुड़े भुजा तो इसका परिमाप क्या निकलेगा चार गुड़े भुजा तो आपने देखा वर्ग का परिमाप का सुत्र का होता तो आपको पता है ये कोई वर है इसकी बुझा आपको बताई गई है चार सेंटीमिटर ठीक है मान लो ये वर्ग ABCD है आप नाम रखो या ना रखो ठीक है वर्ग की बता दी कही भुजा 4 संटिमीटर तो आपको पता चारो भुजाए बराबर होती तो सारी 4 संटिमीटर होंगी ठीक है तो सारी कितनी होगी 4 संटिमीटर होंगी आप कह रहा है क्वेशन में कि इसका हम ग्याद करते है तो वर्ग का चेतरफल का सूतर आप ने अभी पड़ा बढ़ का चेतरफल क्या होता वर्ग का चेतरफल जώνता होता है बुजा हंस्क्यार तो भुजा कितनी दी परते किластizado है तो 4 किसे इसकुए हो आप बात होती क्वेशन क्या है स्वेंसर किया सूरा क्यो लिखना पहुच जरूरी है ठीक है यह मतलब एरिया ठीक है तो मातरक आप लिखोगे तो आपको नमबर पूरे पूरे नमबर भी लेंगे ठीक है अगा मातरक नहीं लिखोगे तो भाई नमबर कड़े आते है ठीक है तो मातरक लिखना पहुच जरूरी है आप बात करते परिम परिमाप 16 cm आ गया वर्ग का छेतरपल आपने निकाला वो कितना आ गया वो भी 16 cm स्क्वेर आया ठीक है तो महलब जो फार्मुले की बात 3 नगड़ों तो 3 छेतरपल आ जाएगा नो और परिमाप आ जाएगा 3 चोको 12 तो आप खुत आसानी से कर सकते हो देखो क्या करना है और इससे देखो एक क्वेश्चन में लगा लिया जो कि बहुत आसान था तो इसी प्रकार क्वेश्चन पर पूछा आता है वर्ग में ठीक है तो भाई एगा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक चुरू कर देजेगा जिससे आपको मतलब पूरा इ एक है